Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे class 12 math chapter 5 exercise 5.3 के कॉन्सेप्ट से। जो भी इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट है वो इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे, या फिर हम बोल सकते हैं exercise 5.3 का इंट्रोडक्शन। तो बेसिकली हमारे लिए इस एक्सरसाइज में दो कॉन्सेप्ट पढ़ना है। पहला कॉन्सेप्ट हो जाएगा हमारा डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन और दूसरा हो जाएगा हमारा derivative of inverse trigonometric function. तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन की। जो इससे पहले हम फंक्शन पढ़ते आ रहे थे वो कौन सा फंक्शन था, या लिख सकते हैं y is equal to में हमारे पास कोई फंक्शन है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। अभी देखो ये y लिख सकते हैं, हमने पहले ही बताया था, ये भी हमारा फंक्शन को डिनोट कर सकते हैं, या फिर हम लिख लें y, तो भी हमारा मतलब क्या हुआ, हम फंक्शन ही डिनोट कर रहे हैं। तो इस तरीके के फंक्शन बोलते थे। तो ये जो फंक्शन होते थे हम इसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट फंक्शन। क्या बोलते हैं इसको हम, एक्सप्लिसिट फंक्शन। ये कौन से थे हमारी इम्प्लिसिट फंक्शन और ये हमारे एक्सप्लिसिट फंक्शन, ठीक है। ये इसमें क्या होता है, जो वेरिएबल होता है ना वो एक ही वैल्यू पर डिपेंड होता है। जैसे कि ये वैल्यू है, पूरा एक वेरिएबल पूरी इक्वेशन के इक्वल हो जाता है। जैसे कि हमने y is equal to में हमने लिखा sin x, ये y is equal to में sin x, तो ये y किसके इक्वल में sin x, तो ये होती है हमारी एक्सप्लिसिट फंक्शन। अब बात करते हैं इम्प्लिसिट फंक्शन क्या होते हैं। अब हमने एक इम्प्लिसिट फंक्शन की यहाँ पे एक इक्वेशन ले ली, sin x square plus y plus is equal to में हमने जीरो लिख लिया। तो ये इसमें देखो, और एक फंक्शन यहाँ पे देखो, पहले पहले हम एक्सप्लिसिट फंक्शन को क्लियर करते हैं। मैंने कहा y plus x plus sine x equal to में जीरो, इस तरीके से हमने क्वेश्चन लिख ली। अब देखो ये भी हमारा एक्सप्लिसिट फंक्शन होगा, क्यों, हमने y को यहीं पे रहने दे दिया और ये साइन को साइड ले गया तो माइनस साइन माइनस एक्स, और ये इसको भी ले जाएंगे तो माइनस साइन एक्स। तो इसमें भी हमारी क्या होगा, जो वेरिएबल है जो y, अब ये y के इक्वल होगा, y पर डिपेंड होगा, ये दोनों होगा ना, ये y पर डिपेंड होगा। लेकिन इम्प्लिसिट फंक्शन में क्या होता है, इम्प्लिसिट फंक्शन में ये देखो, इसको हमने किया y की वैल्यू को, अब इसमें देखो हमने y को इधर ही रहने दिया, अब minus sine x minus sine x y, तो इसमें है ना जो y, y इधर भी आ रहा है और इधर भी आ रहा है, y की वैल्यू दो जगह पर डिपेंड हो रही है। देखो इस साइड भी आ रही है, लेकिन एक्सप्लिसिट फंक्शन में क्या हो रहा था, वैल्यू हमारी सिर्फ और सिर्फ एक ही साइड होती है, एक ही साइड, इसमें दोनों साइड वैल्यू आ रही है। देखो हमारी एक ही साइड पर इसमें डिपेंड, दोनों साइड डिपेंड कर रही है वैल्यू की, y की वैल्यू दोनों साइड आ रही है रिलेशन में हमारे, लेकिन एक साइड आएगी तो हम बोलेंगे उसे एक्सप्लिसिट फंक्शन, ठीक है। और भी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि हमने लिखा y is equal to में हमने लिख लिया sin x plus two y, ये इस तरीके से, तो ये भी हो जाएगा, या फिर इसको कॉमन ले सकते हैं, ये तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, कैंसिल हो गया, एक हमने लिख दिया cos y, तो ये भी हमारा कैसा हो जाएगा एक्सप्लिसिट फंक्शन, क्योंकि हमारी y की वैल्यू दो इक्वल हो रही है। या फिर हमें इसको इस तरीके से y minus cos y is equal to में sin x square, तो अभी भी तो हमारी y की वैल्यू दो आ रही है ना, जिसमें एक एक वेरिएबल हो तो उसको बोलेंगे हम क्या बोलेंगे, एक्स एक्सप्लिसिट फंक्शन, और ये होंगे जो हमारे कौन से होंगे, इम्प्लिसिट फंक्शन होंगे, ठीक है। इतना समझ में आया एक्सप्लिसिट फंक्शन कैसे कहते हैं और इम्प्लिसिट फंक्शन कैसे कहते हैं, ठीक है। आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा। ये कौन से हमारे इम्प्लिसिट फंक्शन है, इम्प्लिसिट फंक्शन, ठीक है। अब देखना आगे हम बात करते हैं। देखो अभी हम देखो एक चीज और क्लियर कर लेते हैं, मैं साइड का ये रफ कर देता हूं, आप थोड़ा सा नोट करो। तो देखो मैं ये एक्सप्लिसिट फंक्शन को मैंने डिलीट कर दिया। अभी देखो हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, हम डिफरेंशिएशन कर रहे थे d y by d x, तो हमारा आंसर क्या आ रहा था, जब डिफरेंशिएशन किसका आ रहा था, वन आ रहा था, आ रहा है वन इसका। जब हमने लिखा है यहाँ पे d t by d t, तो भी हमारा डिफरेंशिएशन कितना आएगा, वन, क्योंकि ये दोनों वेरिएबल कैसे है, सेम है। जो हमारे सेम वेरिएबल लेते हैं उनका डिफरेंशिएशन क्या आता है, सेम। अब हमने लिख ली यहाँ पे d y by d x, तो इसका हमारा डिफरेंशिएशन क्या हुआ, तो इसका हमारा डिफरेंशिएशन एज इट इज बना रहेगा। D y by x d x का होगा हमारा d y by d x, क्योंकि हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं और हमारी जो यहाँ पे एक्स की वैल्यू है कोई भी नहीं आ रही। अब मैंने यहीं पे लिखा इस वैल्यू को हमारे लिए डिफरेंशिएट करना है, इस तरीके से हमने लिख ली टू और यहाँ पे लिख दी एक्स स्क्वायर बाय एक्स, इस तरीके से हमने वैल्यू लिख ली। तो ये तो हमारी डिफरेंशिएट हो जाएगी, हो जाएगी तो हमारी यहाँ पे क्या आ जाएगी, टू एक्स आ जाएगी, टू एक्स आ जाएगी, ठीक है। अब देखो और भी आगे के एग्जाम्पल हमारे यहाँ पे एक एग्जाम्पल और लिया d y square by d x, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये पावर का डिफरेंशिएट करेंगे। तो ये यहाँ पे हमारी क्या पावर है, अब मान लो हमारी एक्स की पावर कुछ होती थी तो हम क्या करते, इस तरीके से हम पावर लगा देते, ये हमारा फॉर्मूला होता था एन के। अब लेकिन हमारी यहाँ पे किसकी पावर है, वाई की पावर है, तो हमारी y n is equal to में एन वाई माइनस एन की पावर एन माइनस वन, ये इस तरीके से, तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। किसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये वाई का, तो यहाँ पे क्या बचेगा, टू बाय टू वाई बचेगा और टू की पावर एन माइनस वन। अब ये पीछे क्या बचा है हमारा, वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर वाई अकेला बचा है ना, ये स्क्वायर का तो हमारा हो गया। अब वाई का लगे d y by d x, तो d y by d x हमारा क्या होगा, d y by d x को हम d y by d x ही लिखा रहने देंगे। अब देखो यहाँ पे हमारा क्यों नहीं लिखा था हमने d x by d x, इस तरीके से भी तो लिख सकते थे। देखो डी एक्स अपॉन में एक्स क्या हो जाता है हमारा वन, तो इसको हमारा क्या हुआ था डी एक्स बाय, यहाँ पे लिखेंगे डी एक्स अपॉन में डी एक्स, तो उसको पूरा सिंप्लीफाई करेंगे टू एक्स इंटू में d x by d x कितना हो जाएगा हमारा वन हो जा रहा था, इसलिए इस तरीके से आप देखो यहाँ पे हमारा ये फंक्शन चेंज हो गया, तो इस तरीके से हम इसको एज इट इज लिखा रहे नहीं। तो ये जो फंक्शन होगा ये हमारा कौन सा फंक्शन में आ जाता है, ये फंक्शन आ जाएगा इम्प्लीकेटिव फंक्शन में आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसके एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन करते हैं, तो सबसे पहले आप इसको नोट करो।
तो देखो अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल के, करते हैं किसके ऊपर करेंगे, इंप्लीकेटिव फंक्शंस के ऊपर। तो ठीक है, हमें क्या करना, क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 24 में क्या दिया है, find d y by d x if y minus x is equal to में पाई। अब देखो इसको सॉल्व करते हैं, तो इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे। अब क्या करेंगे, देखो ये तो सबसे पहले हमें लेट करेंगे, let y is equal to में एक्स। देखो आप लेट नहीं करेंगे क्या, इस बार हमारे लिए अब लेट नहीं करना है, क्योंकि आपके पास हमारे पास y की वैल्यू भी है और यहाँ पे इसकी वैल्यू है, तो हम इसको एज इट इज लिख लेंगे। ठीक है, अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे differentiate both side with respect to x, x के रिस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट करना है। ठीक है, इसमें लिखा है ना d y by d x, तो मतलब हम किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, जो हमारा नीचे टर्म में रहता है ना उसके रिस्पेक्ट में ही हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे इस, इसको देखो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका हो जाएगा डी एक्स अपॉन में डी एक्स, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहा है और यहाँ पे हमारा क्या है x minus d y by d x और यहाँ पे is equal to d pi by d x. ठीक है, और तो हम इसको डिफ्रेंशिएट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा और ये d y by d x as it is बना रहेगा और पाई की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, देखो ये पाई, पाई यहाँ पे कैसा है, कांस्टेंट है, पाई कैसा है हमारा कांस्टेंट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो। तो ये हम क्या करेंगे d y by d x is equal to में हमारा क्या हो जाएगा आंसर वन। हम इस side d y by d x को ले जाएंगे तो यहाँ ये पॉजिटिव बना रहेगा, फिर दोनों को एक्सचेंज कर देंगे। तो देखो इसको ये हम इम्प्लिसिट फंक्शन भी कैसे, ये कैसा एक्स, अभी हमने क्या बताया इम्प्लिसिट फंक्शन की बजाय इसको एक्सप्लिसिट फंक्शन से भी हम कर सकते हैं। कैसे, y को देखो x माइनस वाई स्क्वायर, ये y x minus y is equal to हमारा पाई है। अब इस y को हम करेंगे x, पाई को साइड ले जाएंगे minus pi is equal to में y। तो अब ये किस फॉर्म में हो गया, एक्सप्लिसिट फॉर्म में हो गया। तो जरूरी नहीं है, देखो ये तो इजी क्वेश्चन था इसलिए जी हमारा इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट फॉर्म में दोनों में हो गया था। अब हर एक क्वेश्चन नहीं हुआ, जैसे हम इसकी बात करें अब इसमें हम नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो देखो इसको सॉल्व करते हैं। अब ये तो हमारा एग्जाम्पल नंबर 24, अब हम बात करेंगे किसकी, 25 की। तो देखो ये हमारा फंक्शन है, तो सबसे पहले हम फंक्शन को एज इट इज लिख सकेंगे, ये हमने इस तरीके से लिख लिया। या तो आप y की वैल्यू को देखो सेपरेट तो कर नहीं सकते हो, इसलिए हम इसको एज इट इज ऐसा नहीं ले सकते कि हमने यहाँ से y दोनों में से कॉमन ली है, ये थीटा है और ये y हमारा कोई सा नंबर होगा, तो इस तरीके से हम नहीं करेंगे, पहले इसको सॉल्व करेंगे उसके बाद ही हम चेंज करेंगे। अब देखो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे differentiate both side, both side with respect to x के में। ठीक है, x के रिस्पेक्ट में हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहले इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमने क्या बताया d y by d x plus sine d y by, यहाँ पे लिखेंगे d D sine d y by d x is equal to में डी कॉस एक्स अपॉन में d y by d x. अब देखो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे सर, इस ये तो हमारा एज इट इज बनाएगा, d y by d x हमारा क्या होता है d y by d x. तो सबसे पहले हम साइन को डिफ्रेंशिएट करेंगे, साइन का डिफ्रेंशिएट हमारा क्या होता है कॉस, और जो थीटा क्या है बाय। अब उसके बाद हम किसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, बाय का भी डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा d y by d x. हमने बताया था ना एक न्यूमेरिकल ये था, हमने ये इस तरीके से क्वेश्चन लिया था, जब हमने इसका डिफ्रेंशिएट कर रहे थे तो हमारा डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, सबसे पहले इसका करेंगे टू बाय आ जाएगा, फॉर्मूला लगाया था, क्या लगाया था हमने x की power n is equal to n x minus one, तो हमारा ये आ रहा था। फिर उसके बाद हम y का भी डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x. अब आपको लग रहा था कि x के स्क्वायर में हम क्यों नहीं कर रहे थे, x का स्क्वायर होता हमारा तो क्या होता, हमने यहाँ पे टू एक्स लिख लिया, सॉरी एक्स स्क्वायर लिख लिया हमने यहाँ पे। अब एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा d y by d x. तो जो d y by d x और जो और देखो ये सेम हो गए, जिससे जिसके रिस्पेक्ट में कर रहा है और जिससे कर रहा है वो दोनों जब सेम होती हैं तो उसकी जगह हमारा क्या आ जाता है वन आ जाता है। तो यहाँ पे हम जिसके रिस्पेक्ट में कर रहा है और यहाँ अलग आ रहा है, ऊपर अलग आ रहा है और रिस्पेक्ट में किससे कर रहा है एक्स में, ये ऐसे डिफरेंट आया तो उसको हमें एज इट इज लिखा रहने देना है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो कॉस का डिफ्रेंशिएट क्या हो जाएगा, कॉस का हो जाएगा माइनस साइन एक्स। अब आपको कर रहा होगा कि x का भी डिफ्रेंशिएट, हाँ हम x का भी डिफ्रेंशिएट करते हैं d y by d x कर दिया, लेकिन d ये दोनों कैसे हो गए हमारे सेम हो गए, जिसके रिस्पेक्ट में कर रहा है वो भी ऊपर भी आ रहा है वैसा ही सेम, तो हम उसकी जगह क्या लिख देते हैं वन हो जाता है, इंटू में वन हो जाता है, और वन का इंटू मतलब सेम, इसलिए हम x उसका नहीं लिखते हैं। अब देखो और करते हैं, अब इन दोनों में से हम कॉमन ले सकते हैं, d y by d x common ले लिया, इसमें से कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचेगा वन कॉस बाय, ठीक है। अब ये तो और उस साइड लिखा है माइनस साइन एक्स, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बचेगा d y by d x, और ये पूरी वैल्यू को उस साइड ले जाएंगे तो अपन हो जाएगा अपन में क्या वन प्लस कॉस बाय। अब देखो यहाँ पे एक चीज और नोट करने की बात है, वैसे तो बस यहाँ तक आप छोड़ दोगे आंसर तो आपका पूरा सही हो जाता, लेकिन फिर भी इंट्रोडक्शन है तो थोड़ा बहुत तो डिटेल से बताना पड़ेगा। जैसे कि हमारा कॉस, अब कॉस बाय की जगह हमारा क्या नहीं आना चाहिए, कॉस की वैल्यू बाय हमारा कोई सा थीटा है, अब थीटा की जगह हमारे यदि मान लो कॉस की वैल्यू हमारी वन आ गई तो वन और वन क्या हो जाएगा जीरो, वन अपॉन में वन, तो यहाँ पे हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जीरो नहीं होना चाहिए। तो हमारी कॉस की वैल्यू वन कहाँ कहाँ पे आ सकती है, कहाँ कहाँ पे आ सकती है हमारी कॉस की वन, तो यहाँ पे, यहाँ पे टू, यहाँ पे cos y not equal to किसके वन, एन प्लस वन और पाई, इस वैल्यू पर हमारी कॉस की वैल्यू क्या आएगी वन आएगी। और यहाँ पर जो हमारा कॉस है किसके इक्वल में नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल टू में वन। यदि हमारा कॉस वन के इक्वल, सॉरी माइनस वन, हमारा माइनस वन के इक्वल में आएगी, माइनस वन, ये माइनस वन, तो हमारा माइनस वन आएगा किस पे, ये इस पे आएगा, ये, ये कहाँ पे होगा माइनस वन, तो कॉस हमारा माइनस वन के इक्वल नहीं होना चाहिए। यदि प्लस वन और माइनस वन हमारा जीरो हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, नहीं हमारा आंसर जीरो आएगा। या तो आप इतना छोड़ दो, तो अब हम बात करते हैं derivative of inverse trigonometric function की। तो आप पहले से नोट करो, मैं रफ करता हूं। तो देखो अब हम बात करते हैं derivative of inverse trigonometric function की। हमारे derivative of inverse trigonometric function क्या होते हैं? तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होते हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमारे क्या होते हैं? साइन है, कॉस है, टेन है, कॉट है। तो ये हमारे कैसे हैं? क्या आएंगे? ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। लेकिन हमारे बात की रही inverse trigonometric function. Inverse trigonometric function क्या होते हैं? जैसे कि आप पहले भी पढ़ चुके हो, जैसे कि साइन इनवर्स एक्स, ये जो पावर बनाती है तो इनवर्स, ये पावर बना गई, साइन के ऊपर क्या आ गई, माइनस की पावर बना गई, तो हम कैसे बोलने लगते हैं इनवर्स, साइन इनवर्स एक्स। ऐसी ही होती कॉस पे पावर आ जाएगी तो कॉस इनवर्स एक्स, टेन पे पावर आ जाएगी टेन इनवर्स एक्स, कॉट पे पावर आ जाएगी कॉट इनवर्स एक्स। तो हमको एज्यूम करके करना है कि जो फंक्शन है ना वो कैसा डेरिवेटिव है। Find the derivative of f given by a function, ये हमारे पास करना एज्यूम इट इज एग्जिस्ट। हमको एज्यूम करना है कि जो इसका डेरिवेटिव है एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और हमें क्या करना है, इसका डेरिवेटिव क्या करना है, हमारे डिफरेंशिएशन निकालना है। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, जैसे कि हमारे पास कभी भी कोई क्वेश्चन में आ जाएगा sine differentiate inverse x upon में dy by D x, तो हम एक बार इसको निकाल लेंगे ना, फिर हम डायरेक्ट इसकी वैल्यू पुट कर दिया करेंगे, फिर हम बार बार सॉल्व नहीं करना पड़ेगा। एक तरीके से हम क्या कर रहे हैं, इस फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले को हम ड्राइव कर रहे हैं किस तरीके से हमारा साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला आएगा। बस आपको इतना याद रखना है, हमें एज्यूम करना है इट इज एग्जिस्ट, इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले एग्जांपल नंबर 16 26 की बात करते हैं। तो देखो इसको किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले तो हम ये फंक्शन है, फंक्शन को क्या मान लेंगे, बाय मान लेंगे। हम बाय मानते हैं, बाय इज इक्वल टू में साइन इनवर्स एक्स, इस तरीके से लेट कर लिया। देखो फंक्शन है, चाहे आप फंक्शन को बाय मान लो, चाहे एफ ऑफ एक्स लिख लो, बात बराबर। हम इसको क्या मान लें, पूरे को बाय के लिए मान लेते हैं बस, ताकि हमारे लिए थोड़ा इजी सा लगे, समझ में आए कॉन्सेप्ट, इसलिए हम ऐसा करते हैं। अब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे differentiate both side, both side with respect to x. अब x के रिस्पेक्ट में हम इसे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, तो देखो अब यहाँ पे dy by D x, एक मिनट, उससे पहले हम इसे इस तरीके से नहीं, थोड़ा सा और एक स्टेप और हो जाएगी। अभी क्या कर रहा है, इनवर्स है, अब हमारा क्या आ रहा है यहाँ पे इनवर्स आ रहा है, तो अब ये इनवर्स आ रहा है तो हम इसको इस तरह लेंगे sine y is equal to में एक्स हो जाएगा। ये इनवर्स है, एक तरीके से इनवर्स को हटाया तो ये नीचे आता, नीचे आ गया, लेकिन थीटा नहीं था, इसलिए हमें क्या करना पड़ा, इससे इंटू कर दिया। जैसे एक्स अपॉन में साइन एक्स नहीं लिख सकते, साइन अकेला, यहाँ पे इसकी थीटा की वैल्यू होगी तो इनवर्स एक्स में वो किसके साथ इंटू हो जाता है, ये आप पहले ही पढ़ चुके हो ये सब तो, ठीक है, इसलिए हम इसके ऊपर ज्यादा कॉन्सेप्ट कुछ भी बात नहीं करेंगे। तो इस तरीके से लिख सकते, अब करेंगे डिफरेंशिएट बोथ साइड। अभी इनवर्स फंक्शन हट गया है, अब यहाँ पे लिख सकते हैं differentiate both side, both side with respect to x, x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहा है, ठीक है। हमारे जितने क्वेश्चन हुए हमको x के रिस्पेक्ट में ही डिफरेंशिएट करना है, ठीक है। जब आपसे बोला जाए किसके रिस्पेक्ट में करना है तब आपको उसके रिस्पेक्ट में करना है, नहीं तो आप आपको हमेशा लेट करके चलना है कि आपको x के रिस्पेक्ट में ही डिफरेंशिएट करना है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो differentiation of d y by d x और यहाँ पे लिखेंगे sine y is equal to d y by d x, ठीक है। हमको ये लाना है, तो अब हमने इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, साइन का क्या हो जाएगा कॉस बाय और d y by d x. इसको हम एक, एक फॉर्मूला बना रहे हैं हम, इज इक्वल टू में इसका देखो एक्स अपॉन में एक्स है तो इसका डिफरेंशिएट हमारा क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। अब और आगे चलते d y by d x is equal to में वन अपॉन में कॉस बाय, देखो ये आ गया। लेकिन हमें देखो आंसर किसके फॉर्म में लाते हैं, हम इसी के फॉर्म में आंसर लाने के लिए कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ऐसे हम और कौन और करेंगे क्योंकि हमें आंसर किसके फॉर्म में लाएँगे, साइन के फॉर्म में लाएँगे। तो हमारा एक फॉर्मूला होता है, आपने फॉर्मूला कौन सा फॉर्मूला पढ़ा है, cos square x plus sine square x is equal to में हमारा क्या होता है वन। यहाँ पे हमारा क्या है बाय, तो बाय देखो ये तो थीटा है बाय, तो हम क्या लिखेंगे कॉस स्क्वायर इसको एज इट इज और ये उस साइड ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा वन माइनस यहाँ से रूट हटाएँगे, स्क्वायर हटा देंगे तो यहाँ पे रूट हो जाएगा तो साइन एक्स स्क्वायर। ये तो इतना तो आ जाएगा समझ में, ये कैसे आया, इस फॉर्मूले से ये आ गया है। तो बस यहाँ पे ये वैल्यू पुट कर देंगे तो d y by d x is equal to में हम क्या लिखेंगे वन अपॉन में रूट के अंदर हो जाएगा हमारा one minus sine x square, sine sorry by आएगा यहाँ पे बाय, इतना समझ में आया, बाय आएगा। अब हमने क्या माना, साइन वाई को हमने किसके इक्वल में माना था, एक्स के में, तो हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर सकते हैं वन अपॉन में root one minus x square. X square क्यों, साइन वाई, साइन वाई को हमने क्या माना था, एक्स माना था, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर है इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। इतना क्लियर समझ में आया। अब देखो अब ये जो साइन की वैल्यू इतना तो समझ में आएगा, तो ये देखो जब भी हमारा ये जो आंसर आएगा ना, अब आपसे डिफरेंशिएट पूछा जाएगा। जब मान लो हमारा बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया, देखो इस तरीके से हमारा कोई क्वेश्चन आ गया, sine inverse x plus cos x y plus cos sine cos, इस तरीके से हमारा बहुत बड़ा क्वेश्चन आ जाए, तो हम क्या करेंगे डायरेक्ट इसका फॉर्मूला लिख देंगे क्योंकि इसका डिफरेंशिएट हमारा ये हो जाएगा। इसलिए हम इनके डायरेक्ट डिफरेंशिएशन करते हैं, एक तरीके से हमारे क्या बन जाएँगे फॉर्मूले होंगे, ठीक है। तो ये तो समझ में आया। अब देखो हमारी जो x की वैल्यू है कहाँ तक आ सकती है, x की वैल्यू की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, वन पुट कर सकते हैं। यदि हमने x की जगह वैल्यू की जगह वन पुट किया तो one minus one upon one क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जीरो नहीं आना चाहिए, तो हमारा x के x की इक्वल में क्या नहीं आना चाहिए, जो हमारा x है, x की वैल्यू हमारी क्या क्या नहीं आना चाहिए, वन, और का इसको वन वन करेंगे तो भी नहीं आना चाहिए, और माइनस वन करेंगे तो भी नहीं। जो हमारी x की वैल्यू है, x की वैल्यू ना ही हमारी वन आना चाहिए और कॉमा ये भी नहीं आना चाहिए। तो हमारा जो sine inverse sine x है, साइन इनवर्स एक्स है, की वैल्यू किसके बीच में आ रही है या किस किस के बीच में आ रही है, जो हमारे साइन की वैल्यू की बात करते हैं, सिर्फ हम साइन वाई, हमारे यहाँ पे साइन वाई है, तो वो किसकी वैल्यू में, ये यहाँ पे ना ही एग्जैक्ट बनाना चाहिए, इनके बीच में थोड़ी कम ज़्यादा चल सकती है। यदि थोड़ी सी कम आ जाएगी तो हमारा तब भी आंसर पॉजिटिव में आएगा और ये नंबर कंप्लीट कैंसिल नहीं होता, साइन की वैल्यू इन दोनों के बीच में आ जाएगी। ठीक है, इतना समझ में आया। ये तो सिर्फ कॉन्सेप्ट था बचाने के लिए, वैसे आपको याद आए कि हम यहाँ पे कौन सी वैल्यू, फिर भी आप लिख दो नंबर कि किस किस के बीच में आ सकती है, किस किस के बीच में नहीं आ सकती है, और बढ़िया है। अब हम बात करते हैं इसी का नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं जिससे थोड़ा सा आपको और क्लियर हो जाए। तो देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल में भी हमारा फंक्शन सेम ही है, सिर्फ यहाँ पे हमारा क्या दिया है टेन इनवर्स एक्स। तो टेन इनवर्स एक्स को भी हम इसी तरीके से कुछ सेम करेंगे। तो पहले आप इसे नोट करो, मैं रफ करता हूँ, I hope note कर लिया होगा। तो मैं इसे तो देखो अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल नंबर, ये हमारा हो जाएगा 27 की। तो 27 में हमें एज्यूम कर लिया कि टेन इनवर्स एक्स हमारा डेरिवेटिव है। अब इसका हम डिफरेंशिएशन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे टेन इनवर्स एक्स, सबसे पहले बाय के इक्वल में लेट कर लेंगे, लेट, ठीक है। अब क्या करेंगे हम इसको टेन इनवर्स से, तो सबसे पहले तो इनवर्स फंक्शन को हम हटाएंगे, सो हो जाएगा tan y is equal to में एक्स। अब डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate both side, both side with respect to x, ऐसे ही करना है यार एक बार, ठीक है। अब x के रिस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब क्या करते हैं, हमने यहाँ पे टेन वाई तो लिख दिया है। अब देखो एक तरीके से हम इसे लिख सकते हैं टेन, अब इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे tan d y by d x is equal to में ये इस तरीके से हम एज इट इज। तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा टेन का क्या होता है, हमारा differentiate sec square x, sec square यहाँ पे स्क्वायर क्या है बाय, तो हम बाय, अब बाय का भी डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x, x होता तो नहीं करते हैं लेकिन बाय है तो हमें डिफ्रेंशिएट करना ही पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जाएगा हमारा वन, तो हम क्या लिख सकते हैं d y by d x is equal to में वन अपॉन में वन अपॉन में सेक स्क्वायर। अब हमें इसे टेन के फॉर्म में आंसर लाना पड़ेगा, तो हम अपनी आइडेंटिटी यूज करेंगे। क्या होता है one plus tan square x plus is equal to में सेक स्क्वायर एक्स। तो हमारा यहाँ पे सीधे लिख सकते हैं tan square one plus tan square x, तो मैं इसे यहाँ पे सीधे लिख देंगे, यहाँ पे क्या वन प्लस, यहाँ पे देखो सेक स्क्वायर एक्स की जगह सीधे लिखेंगे one plus tan square x, ठीक है। यहाँ से टेन स्क्वायर एक्स लिख दिया। अब टेन स्क्वायर एक्स की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर बाय होगा। यहाँ पे हमारी वैल्यू कौन सी चलेगी बाय, यहाँ पे हमारा सॉरी एक्स नहीं, यहाँ बाय होगा, ये बाय था तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बाय, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखते हैं टेन एक्स की जगह हम क्या लिख सकते हैं बाय, सॉरी टेन बाय की जगह हम एक्स लिखेंगे, तो one plus X square. ये हमारी, अब यहाँ पे हम क्या x की वैल्यू कौन सी पुट नहीं कर सकते, जीरो पुट कर सकते हैं, कर सकते हैं one two three four five six seven eight, कोई सी भी वैल्यू हम यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू भी पुट करेंगे तो यहाँ पे स्क्वायर है तो वो भी कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। तो हम यहाँ पे कोई सी वैल्यू पुट कर सकते हैं। और वैसे भी पता आएगा तो ये, और जो हमारा टेन है, टेन किससे बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर से। और हमको ये भी पता है इसका डोमेन, डोमेन इसका डोमेन क्या होता है, रैशनल, क्या होता है, रियल नंबर। टेन का ऐसी साइन का डोमेन हमारा क्या होता है, साइन किसके बीच में बिलोंग करता है, वन और माइनस वन के, यही उनके डोमेन होंगे और इन्हीं के बीच में उनकी वैल्यूज आएंगी, ठीक है। तो अब देखो हमने किस किस का कर लिया, साइन का कर लिया और टेन का कर लिया। अब मैं बाकी के आपको ऐसे लिख देता हूं, उनको भी सेम इसी तरीके से करना है, ठीक है। तो मैं उनके सिर्फ और सिर्फ उनके क्या लिख देता हूँ, वैल्यूज को लिख देता हूँ, उनकी डिफ्रेंशिएट करेंगे तो उनकी हम डायरेक्ट वैल्यूज लिख देंगे। तो आप पहले से नोट करो, मैं रफ करता हूँ और डायरेक्ट। तो देखो ये हमारे कैसे हैं, ये फंक्शन है, ये हमारा साइन इनवर्स एक्स फंक्शन आएगा। जब हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे ना तो आप डायरेक्ट इस, इस तरीके से लिख सकते हो, वन अपॉन में रूट के नीचे वन अपॉन में root one minus x square, इस तरीके से लिख सकते हो। और जो हमारी टेन की वैल्यू होगी वो किस किस के बीच, सॉरी साइन की वैल्यू होगी वो किस किस के बीच में आएगी, वन और माइनस वन के बीच में आएगी। ये इस तरीके से ये हमारे सबके फॉर्मूले हैं। ये आपके छह ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं, ये छह के ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के ये डिफरेंशिएशन की वैल्यू आप इनकी जगह डायरेक्ट लिख देना, ये डायरेक्ट यूज कर सकते हो, ठीक है, जिससे हमारा मेथड ज्यादा लंबा भी नहीं होगा, ठीक है। और ये देखो ये दो हैं जो हमारे किससे रैशनल नंबर पर बिलोंग करते हैं, रियल नंबर, ये आर का मतलब है यहाँ पे रियल नंबर। तो टेन की वैल्यू है, हम कोई सा भी एक्स की जगह कोई सा भी नंबर लिख सकते हैं। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो खत्म होती है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज से, तब तक आप अच्छे से प्रैक्टिस करो।